नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम नवंबर 2023 के sports current affairs को डिस्कस करने वाले हैं। फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कौन सा देश 2034 में पुरुष फीफा विश्व कप की मेज़बानी करने के लिए तैयार है? देखिए 2030 तक के जो हमारे होस्ट हैं फीफा वर्ल्ड कप के, वो हमें मिल गए हैं। अब 2034 है, 2034, इनके जो होस्ट हैं फीफा वर्ल्ड कप, जो कि फुटबॉल का सबसे बड़ा इवेंट होता है, वो कहाँ पर होने वाला है? तो 2034 का कहाँ पर होगा? सऊदी अरब के अंदर होगा। बी इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्पेन, पुर्तगाल और मोरक्को 2030 का जो टूर्नामेंट है उसको होस्ट करेंगे। आपको ये ध्यान में रखना है। 2030 का कहाँ पर होगा? स्पेन, पुर्तगाल और मोरक्को, तीनों देश मिलकर इसको होस्ट करने वाले हैं। और 2034 का कहाँ पर होने वाला है ये आपको ध्यान में रखना है, ये होगा सऊदी अरेबिया, जिसकी अभी अनाउंसमेंट हुई है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित क्रिकेट हस्तियों में से किसे हाल ही में ICC cricket hall of fame में शामिल किया गया है? तो वो किया गया है वीरेंद्र सहवाग को। सी इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। वीरेंद्र सहवाग को, डी सिल्वा और ये यहाँ पर एडुलजी को किया गया है। ये तीन लोग हैं, इनमें से आपको ध्यान में रखना है वीरेंद्र सहवाग, जो कि इंडिया के सबसे ज़्यादा विस्फोटक बल्लेबाज रहे हैं, ओपनिंग इंडिया के लिए करते थे, तो, तो इनको चुना गया है आईसीसी हॉल ऑफ फेम के अंदर। एशिया शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में पुरुषों की 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? कौन से इवेंट की बात हो रही है? मेंस 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशंस, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अंदर एशियन शूटिंग चैंपियनशिप 2023 के अंदर और गोल्ड मेडल जीता है ऐश्वर्य प्रताप सिंह। सी इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये देखिए, यह ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर और 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन के अंदर इन्होंने स्वर्ण पदक या फिर गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। कौन सा स्टेडियम क्रिकेट के दिग्गज सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा के अनावरण का गवाह बनने के लिए तैयार है? सचिन तेंदुलकर क्रिकेट के लीजेंड है, इनका कौन सा स्टेडियम के अंदर एक स्टेचू है उसको अनवील किया गया है, उसका अनावरण किया गया है? तो वो स्टेडियम है वानखेड़े स्टेडियम, जो कि मुंबई के अंदर है। ये देखिए, ऐसी इनकी ये प्रतिमा है। मुंबई का प्रतिष्ठित वानखेड़े स्टेडियम, सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण भारत और श्रीलंका के बीच में जो वर्ल्ड कप का मैच हुआ था उसके अंदर इस मूर्ति का अनावरण किया गया। तो आपको वानखेड़े स्टेडियम ध्यान में रखना है, सचिन तेंदुलकर की मूर्ति अनावरण वहां किया गया था। नेक्स्ट है, क्रिकेट विश्व कप 2023 के दौरान एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में टाइम आउट होने वाले पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? सबसे पहले तो समझ लीजिए टाइम आउट क्या होता है। एक लिमिटेड टाइम दिया हुआ होता है, मान लीजिए दो मिनट है, तो किसी बैट्समैन के आउट होने के बाद जब दूसरा बैट्समैन आएगा क्रीज के अंदर, उसको पहली बॉल फेस करनी पड़ती है, पहली बॉल उसको खेलनी पड़ती है।
उस पहली बॉल खेलने के लिए एक खिलाड़ी को टाइम दिया गया रहता है कि मान लीजिए दो मिनट का टाइम है तो दो मिनट के टाइम के अंदर उसको पहली बॉल खेलनी है। पहला बैट्समैन मान लो ए है, ये आउट हो गया। आउट होने के बाद जो बी नंबर का बैट्समैन है वो दो मिनट के अंदर सबसे पहली बॉल को फेस कर लेगा। अगर वो बॉल को फेस नहीं कर पाता है दो मिनट के अंदर तो उसको टाइम आउट दे सकते हैं। क्रिकेट में अभी तक कभी नहीं हुआ था, लेकिन वर्ल्ड कप का मैच था, इसके अगेंस्ट था श्रीलंका और बांग्लादेश। उसमें एक खिलाड़ी को क्या दिया गया, टाइम आउट दिया गया। तो उस खिलाड़ी का नाम क्या है, एंजेलो मैथ्यूज। सी इसके अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये देखिए, ये है एंजेलो मैथ्यूज। इनके हेलमेट की एक स्ट्राइप है वो निकल गई थी और ये सही टाइम पर पहुंच गए थे, लेकिन स्ट्राइप लगाने लग गए, लेकिन स्ट्राइप लगाने में इनको थोड़ा सा ज़्यादा वक्त लग गया। बांग्लादेश के कैप्टन हैं, उन्होंने टाइम आउट की अपील कर दी और अंपायर ने नियमों का हवाला देते हुए इनको टाइम आउट करा दिया, क्योंकि दो मिनट के अंदर ये बॉल फेस नहीं कर पाए थे। तो ये नियम है और ये नियम का सेक्शन आपको ध्यान में नहीं रखना है, यहाँ पर दे रखा है, लेकिन आपको ये ध्यान में रखना है कि टाइम आउट होने वाले पहले जो क्रिकेटर हैं वो हैं Angelo Mathews. Sultan Johor cup 2023 किस देश में हुआ? तो वो हुआ है मलेशिया के अंदर। बीस के अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, सुल्तान जोहर कप 2023। और इंडिया की जो जूनियर टीम है उसने क्या किया है, इसमें कांस्य पदक हासिल किया है, ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है Indian junior men's hockey team ने। हाल ही में एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय में सर्वाधिक शतकों का सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड किसने तोड़ा? तो ये हमें पता है कि सचिन तेंदुलकर का जो रिकॉर्ड है 49 सेंचुरीज का, वो तोड़ दिया है। वो किसने तोड़ा है? विराट कोहली ने। सी इसके अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब विराट कोहली के 50 ओडीआई शतक हो गए हैं और दुनिया में ऐसा करने वाले ये पहले बल्लेबाज बन गए हैं। मेग लेनिंग का संबंध किससे है? क्रिकेट से है। बीस के अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। मेग लेनिंग क्रिकेट से संबंधित है। ऑस्ट्रेलिया की महिला राष्ट्रीय टीम के कप्तान है Meg Lanning. Formula one Brazilian Grand Prix 2023 किसने जीता? ब्राजीलियन ग्रैंड प्रिक्स की बात हो रही है और ये जीता है मैक्स वेरस्टैपेन ने। लगभग इनका आंसर जो भी हमारे ग्रां प्री की रहते हैं उनमें मैक्स वेरस्टैपेन ने लगभग टूर्नामेंट जीते हुए रहते हैं। तो अगर आपको तुक्का कहीं लगाना हो तो मैक्स वेरस्टैपेन नाम मिले वहाँ पर आप इसको एक तुक्का भी लगाकर ऐसे क्वेश्चंस को सही कर सकते हो। हाल ही में एक विश्व कप में पचास छक्के लगाने वाले पहले बल्लेबाज कौन गए हैं? रोहित शर्मा। सी इसके अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। 2023 का जो वर्ल्ड कप था, इंडियन क्रिकेट टीम के जो कप्तान है रोहित शर्मा, इन्होंने पचास छक्के लगाए हैं वर्ल्ड कप के अंदर। जैसे ही उन्होंने इस वर्ल्ड कप में सत्ताईसवां छक्का लगाया तो ये उपलब्धि उन्होंने अपने नाम कर ली। तीसरी हॉकी इंडिया सीनियर महिला इंटर डिपार्टमेंट नेशनल चैंपियनशिप 2023 का उद्घाटन किसने किया? इसकी बात कर रहे हैं हम लोग, Indian senior women inter department national championship. तो इसका उद्घाटन किया हरदीप सिंह सूरी ने। डी इसके अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अंदर क्या रहता है, देश भर की आठ सर्वश्रेष्ठ महिला टीमें शामिल होती हैं।
वनडे क्रिकेट विश्व कप 2023 किसने जीता? बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, आपको पता भी होगा। इसमें ऑस्ट्रेलिया ने जीत हासिल की। किसको हराया? इंडिया को हराया। ये ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम है, 2023 का वर्ल्ड कप जीत लिया और इस वर्ल्ड कप के साथ टोटल अब छः वर्ल्ड कप जीत चुकी है ऑस्ट्रेलिया की टीम। और इंडिया ने अगर 50 ओवर के वर्ल्ड कप की बात करें तो 1983 और 2011, 2011 दो वर्ल्ड कप जीते हैं। ये वर्ल्ड कप जीतने का चांस था लेकिन मिस कर गए और ऑस्ट्रेलिया ने बहुत ही अच्छा खेल दिखाया। उससे क्या हुआ, इंडिया का जो ये सपना था वर्ल्ड कप जीतने का ये पूरा नहीं हो पाया। नहीं तो इंडिया ने इस वर्ल्ड कप में एक भी मैच नहीं हारा था, लेकिन फाइनल में ऑस्ट्रेलिया से वो हार गए। इसके बाद देखिए क्या दे रखा है, 2023 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता? तो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट बने हैं विराट कोहली। बीस के अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्यारह पारियों के अंदर इन्होंने सात सौ पैंसठ रन बनाए हैं और इतने रन एक वर्ल्ड कप के अंदर अभी तक किसी भी खिलाड़ी ने नहीं बनाए हैं। यह भी उनका एक रिकॉर्ड है, 765 रन बनाए। और ऐसा एक बार 2003 के वर्ल्ड कप में भी हुआ था। 2003 के वर्ल्ड कप में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट रहे थे सचिन तेंदुलकर और Sachin Tendulkar player of the tournament होने के साथ साथ इंडिया ने 2003 का जो वर्ल्ड कप था उसके फाइनल में जगह बनाई थी। फाइनल में सामने टीम कौन थी? ऑस्ट्रेलिया की टीम थी। तो 2003 के बाद में पूरे 20 साल बाद 2023 का जो वर्ल्ड कप हुआ है उसके अंदर भी सेम यही हुआ है कि इंडिया के जो टॉप बैट्समैन है विराट कोहली, उस टाइम पर 2003 में दुनिया के टॉप बल्लेबाज थे सचिन तेंदुलकर, उनको प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट मिला। इंडिया फाइनल में हार गई वर्ल्ड कप के। और अभी भी यही हुआ, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट रहे विराट कोहली और इंडिया फाइनल में हार गई। इसके साथ 2023 का जो वर्ल्ड कप है उसका समापन हुआ। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का आपको ध्यान में रखना है, वो रहे हैं विराट कोहली। पैट कमिंस कौन है? ऑस्ट्रेलियन टीम के कैप्टन है। रोहित शर्मा का आपको पता ही है। और ट्रेविस हेड हैं, इन्होंने अच्छी पारी खेली थी, लगभग 150 के लगभग इन्होंने रन बनाए थे और इनकी जो पारी है उसी से इंडिया की टीम इस मैच को हार गई। नोवाक जोकोविच ने हाल ही में ट्यूरिन इटली में अपना रिकॉर्ड सातवां एटीपी फाइनल खिताब जीतकर इतिहास रच दिया। फाइनल में इन्होंने किसको हराया? इटली में अपना रिकॉर्ड बनाया इन्होंने और एटीपी फाइनल का खिताब जीता है। किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने। अलेक्जेंडर ज्वेरेव को इन्होंने हराया है। बीस के अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यह है नोवाक जोकोविच। और इनके एटीपी फाइनल की बात करें तो इन्होंने सातवां एटीपी फाइनल अपने नाम किया है। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने किसे बंगाल का ब्रांड एम्बेसडर नॉमिनेट किया है? तो वो किया है सौरव गांगुली को। सी इसके अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यह है सौरव गांगुली, इनको बंगाल का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। किस राज्य सरकार और ए I F F, जिसको हम ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन बोलते हैं, इन्होंने क्या किया है? एक टैलेंट एकेडमी की स्थापना की है और फीफा के सहयोग से ये समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो वो है उड़ीसा। सी इसके अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये देखिए, ऑल इंडिया जो फुटबॉल फेडरेशन है इसके साथ फीफा ने एक एमओयू साइन किया है। कौन सी गवर्नमेंट का नाम है? तो वो सरकार जो है वो है ओडिशा सरकार। ओडिशा सरकार बहुत ही अच्छा काम कर रही है। जैसे कि आप देखें, अगर हम हॉकी की बात करते हैं तो हॉकी की जो स्पॉन्सर है नेशनल टीम की, वो कौन है? ओडिशा गवर्नमेंट है। तो स्पोर्ट्स में अच्छा काम कर रही है ओडिशा सरकार। इस, इसके साथ साथ आपको फीफा का भी ध्यान में रखना है। लास वेगास ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीती? तो वो भी देखिए, यहाँ पर नाम आपको दिखाई दे रहा होगा मैक्स वेस्टपन। सी इसके अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और विराट कोहली की जो मोम की मूर्ति है वो कहाँ लगने वाली है? तो वो लगेगी जयपुर के अंदर। सी इसके अंदर हमारा करेक्ट आंसर है। विराट कोहली की मोम की प्रतिमा लगेगी जयपुर के नाहरगढ़ किले के अंदर जो वैक्स म्यूजियम है वहाँ पे विराट कोहली का जो मोम का पुतला है वो लगने वाला है। सीनियर नेशनल स्क्वैश चैंपियनशिप के इतिहास में दूसरे सबसे कम उम्र के खिताब विजेता कौन बने हैं? इसकी बात हो रही है स्क्वैश जो चैंपियनशिप है सीनियर नेशनल की, उसकी बात हो रही है, तो वो बने हैं अनाहत सिंह। बीस के अंदर हमारा करेक्ट आंसर है। अनाहत सिंह को अगर आपको ध्यान में रखना है नाम, तो अनाहत हमारे स्क्वैश से संबंधित है। ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं एग्जाम में, जैसे कि आपको पूछा जा सकता है कि अनाहत सिंह कौन से गेम्स से रिलेटेड है, तो आपको वहाँ पे स्क्वैश कर देना है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस हमें एग्जाम में मिलेंगे। जो फेमस प्लेयर हैं, फेमस प्लेयर्स के बारे में शायद आपको ना मिले, लेकिन ऐसे जो प्लेयर्स हैं जिन गेम्स के बारे में हम कम जानते हैं, जिन प्लेयर्स के बारे में हमने कम सुना है, उनको एग्जाम में ज़्यादा पूछा जाता है। वेस्टइंडीज़ के पूर्व बल्लेबाज मार्लोन सैमुअल्स पर क्रिकेट के सभी प्रारूपों से छः साल का प्रतिबंध लगा दिया गया। इस प्रतिबंध का कारण क्या था? तो इसका कारण था मैच फिक्सिंग। ये मार्लोन सैमुअल्स हैं, इन पर छः साल का प्रतिबंध लगाया गया था और इन्होंने क्या करी थी? मैच फिक्सिंग करी थी। हाल ही में आईएसएसएफ विश्व कप फाइनल में पुरुषों की 25 मीटर रैपिड फायर स्पर्धा में पदक जीतने वाले पहले भारतीय निशानेबाज कौन बने हैं? तो वो बने हैं अनीस भनवाला। सी इसके अंदर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अनीस हैं और इन्होंने आईएसएसएफ वर्ल्ड कप फाइनल के अंदर रैपिड फायर कैटेगरी जो है 25 मीटर की, उसके अंदर मेडल जीता है। कौन सा मेडल जीता है? कांस्य पदक या फिर ब्रॉन्ज मेडल। हाल ही में दोहा कतर में आईबीएसएफ सिक्स रेड स्नूकर्स विश्व चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? तो वो जीता है विद्या पिल्लई। विद्या पिल्लई ये है और स्नूकर की ये क्या है? चैंपियन रही है। ये आपको ध्यान में रखना है। विद्या पिल्लई कौन से गेम से रिलेटेड है? स्नूकर। 2023 में डेविस कप किसने जीता? डेविस कप के बारे में हमें एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। सबसे पहले तो ये देखने को मिलता है कि डेविस कप कौन से गेम से रिलेटेड है, तो वो है टेनिस से। और इस साल का जो डेविस कप है वो किसने जीता? इटली ने। सी इसके अंदर हमारा करेक्ट आंसर है। और किसको हराया? ऑस्ट्रेलिया को हराकर डेविस कप जीत लिया है इटली ने, अपने नाम कर लिया है 2023 का। अल्टीमेट खो खो का दूसरा जो एडिशन है वो कहाँ होने वाला है? तो वो कटक में हुआ है। बीस के अंदर हमारा करेक्ट आंसर है। इसमें टोटल 145 जो हमारे खिलाड़ी हैं भारत के वो शामिल होने वाले हैं।
तेरहवीं हॉकी इंडिया सीनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 के फाइनल मैच में कौन विजयी रहा? Thirteenth hockey India senior man national championship 2023 की बात हो रही है। तो इसके अंदर जो फाइनल में जीती है टीम, उसका नाम है पंजाब। पंजाब टीम ने सीनियर नेशनल चैंपियनशिप को अपने नाम किया है। कौन सा एडिशन था? तेरहवां एडिशन। किसको हराया? हरियाणा को। और हरियाणा को हराकर उन्होंने गोल्ड मेडल अपने नाम किया। कहाँ पर हुआ था? तमिलनाडु के चेन्नई शहर के अंदर। कौन सा स्टेडियम था? मेयर राधाकृष्णन स्टेडियम। इन सभी को आपको ध्यान में रखना है। और अगर हम ये थर्टींथ एडिशन की बात करें तो, तो तेरहवें एडिशन तक हॉकी जो पंजाब है, पंजाब की टीम ने है ये अपना चौथा खिताब अपने नाम किया है। अक्टूबर 2023 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार किसने जीता है? नवंबर के जो करंट अफेयर्स हैं उसमें पिछले महीने का जो प्लेयर ऑफ द मंथ है वो हम देखते हैं। तो अक्टूबर महीने के लिए चुना गया है रचिंद्र रविंद्र और हेले मैथ्यूज। ये हैं रविंद्र और मैथ्यूज कौन से कंट्री से हैं? West Indies. यहाँ पर आप इन सभी की लिस्ट देख सकते हो जनवरी से लेकर अक्टूबर तक। इंडिया के अभी तक दो ही प्लेयर आए हैं, दो प्लेयर नहीं कहेंगे, एक ही प्लेयर हैं। जनवरी में शुभमन गिल थे और सितंबर में भी शुभमन गिल ही थे ICC player of the month. इसके अलावा इंडिया की तो कोई फीमेल प्लेयर है वो तो अभी तक रही नहीं है। शुभमन गिल का ही आपको ध्यान में रखना है, ये जनवरी और सितंबर में चुने गए थे। तो नवंबर महीने के sports current affairs में फिलहाल इतना ही। जय हिंद।